सुप्रभात बच्चों, टेंथ क्लास हिंदी स्पर्श काव्यखंड Meera के पद। इस कविता में, Meera के पद कविता में आपको पिछली वीडियोस में Meera के पदों की व्याख्या, उनके सरलार्थ आपको बता चुके हैं। Meera जी के जीवन के बारे में भी आपको बता चुके हैं। आज की वीडियो में इस कविता पर आधारित कुछ प्रश्न लेकर उपस्थित हुए हैं, तो लीजिए डिस्कस करते हैं इन प्रश्नों पर। पहला प्रश्न है, पहले पद में Meera ने हरि से अपनी पीड़ा हरने की विनती किस प्रकार की है? किस प्रकार की है विनती? Meera अपने प्रभु श्री कृष्ण से भक्तों की पीड़ा हरने की प्रार्थना करते हुए कहती हैं कि हे प्रभु, जब जब आपके भक्तों पर विपत्ति आई है तब तब आपने स्वयं आकर उनकी विपत्तियाँ दूर करके उनकी पीड़ा हरी है। कौरवों के हाथों जब भरी सभा में द्रौपदी का अपमान किया जा रहा था, तब आपने ही उनका वस्त्र बढ़ाकर उनकी मर्यादा की रक्षा की थी। नरसिंह रूप धारण करके भक्त प्रहलाद को आपने ही बचाया था। मगरमच्छ से गजराज की रक्षा भी आपने ही की थी। इन सभी प्रसंगों को याद दिलाते हुए Meera कहती हैं कि हे श्री कृष्ण, Meera भी तो आपकी दासी है, Meera की पीड़ा को भी हर लो। तो ये पहले प्रश्न का उत्तर है। दूसरा प्रश्न है, दूसरे पद में Meera श्याम की चाकरी क्यों करना चाहती है? यानी भगवान श्री कृष्ण जी के यहाँ नौकरी क्यों करना चाहती है Meera जी? तो उत्तर है, Meera श्याम की चाकरी करना चाहती है। वे श्री कृष्ण की सेविका बनकर उनके आसपास रहकर बार-बार उनके दर्शन का अवसर प्राप्त करना चाहती है। Meera वृंदावन की कुंज गलियों में श्री कृष्ण के लीला के गीत गाना चाहती है। ठीक है, वो उनके यहाँ नौकरी इसलिए करना चाहती है कि आसपास, श्री कृष्ण के आसपास रहकर उनके दर्शनों का लाभ प्राप्त कर सके। तीसरा क्वेश्चन है, Meera ने श्री कृष्ण के रूप सौंदर्य का वर्णन किस प्रकार किया है? यानी श्री कृष्ण जी की सुंदरता का वर्णन Meera जी ने किया है, वो किस प्रकार किया है? Meera प्रभु श्री कृष्ण के रूप सौंदर्य का वर्णन करते हुए कहती है कि उनके सिर पर मोर पंख का मुकुट है। यानी श्री कृष्ण जी ने अपने सिर पर मोर पंखों का मुकुट पहना हुआ है। शरीर पर पीले वस्त्र सुशोभित हैं। उनके गले में सुंदर फूलों की वैजयंती माला शोभा देती है। ऐसे सुंदर, आकर्षक और मन को मोहित करने वाले मुरली वाले श्री कृष्ण वृंदावन में गायों को चराते हैं।
तो इस प्रकार से मीरा जी ने भगवान श्री कृष्ण जी के सौंदर्य सौंदर्य का वर्णन किया है। अब देखिए भाषा शैली। फोर्थ क्वेश्चन है, मीरा की भाषा शैली पर प्रकाश डालिए। उनकी भाषा और उनकी शैली किस प्रकार की रही है। मीरा जी की भाषा मूलतः राजस्थानी, मिश्रित ब्रज भाषा, यानी ऐसी ब्रज भाषा भाषा, ऐसी ब्रज भाषा जिसमें राजस्थानी के शब्दों का भी प्रयोग किया जाता है। राजस्थानी और ब्रज दोनों को मिला करके बोलती थी। उनकी रचनाओं में खड़ी बोली, गुजराती और पंजाबी आदि का प्रभाव भी दिखाई देता है। कौन कौन सी? राजस्थानी तो है ही, ब्रज भी है, खड़ी बोली, गुजराती और पंजाबी, इस तरह की ये चार पांच भाषाएं हैं, इन सबको मिला करके वो भाषाएं बोलती हैं। मीरा की भाषा बहुत ही सहज, सरल और प्रभावशाली है। मीरा जी की कविताएं मूलतः गीति काव्य में हैं। गीति काव्य मतलब जिस कविता को गाया जा सकता है। आप YouTube के माध्यम से अनूप जलोटा जी द्वारा जो बहुत ही भजन, बहुत ही ग्रेट भजन सिंगर हैं, उनके गाए उनके गाए भजन जो मीरा जी ने लिखे हैं वो सुन सकते हैं यूट्यूब के माध्यम से। तो इनके सभी पदों में गीति काव्य है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अगला क्वेश्चन है इनका, वे श्री कृष्ण को पाने के लिए क्या-क्या कार्य करने को तैयार हैं? मीरा जी श्री कृष्ण को पाने के लिए क्या-क्या करने को तैयार हैं? तो उत्तर है, मीरा जी अपने प्रभु श्री कृष्ण के दर्शन और सामीप्य पाने के लिए उनकी दासी बनने को तैयार हैं। सेविका के रूप में काम करते हुए वे प्रभु श्री कृष्ण के लिए बड़ी-बड़ी खिड़कियों वाले ऊंचे-ऊंचे महल बनाना चाहती हैं। महल के आसपास फूलों और फलों के सुंदर बाग बगीचे लगाना चाहती हैं, जहां ये प्रातः उठते ही प्रतिदिन श्री कृष्ण के दिव्य रूप के दर्शन कर सकें। तो मीरा जी उनके महल में नौकरी करके बाग बगीचे लगाना चाहती हैं। क्यों करना चाहती हैं ये सब? कि वो श्री कृष्ण के दर्शनों का लाभ प्राप्त कर सकें। तो ये पांच क्वेश्चंस पर डिस्कस किया हमने। आज की इस वीडियो में इतना ही काफ़ी है। आगे अगली वीडियो में आपको बताया जाएगा। नेक्स्ट चैप्टर लेकर के आएंगे अगली वीडियो में। तो धन्यवाद।